लेकि हर पार्टी का एवलूशन होता है, ट्रांजिशन होता है, जो कॉंग्रेस पार्टी दस साल पहले थी, जो हिंदुस्तान के हालाद दस साल पहले थे, बीस साल पहले थे, तीस साल पहले थे, चालिस साल पहले थे, वो बदलते जाते हैं, पार्टी को अड़ाप्ट करना पड़ता है अभी आप Congress Party को adapt करते हुए देख रहे हूँ कम्या रही है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि Congress Party ने कभी गलती नहीं की गलती की है बहुत गलतियां की है मगर देश के जो हालात है उसके लिए आप Congress Party adapt कर रही है और जो Congress Party की जड़ है जो उसका DNA है अब Congress Party उसके ओर जा रही है और मैं आपको एक बात कह सकता हूँ जिस दिन Congress Party ने अपनी जड़ पकड़ ली जिस दिन जो Congress है वो Congress संगठन बन गया उस दिन यहां पर कोई नहीं हरा सकता तो यह communication है जनता के साथ एक communication है जनता को समझने का प्रयास है और अपने आपको बदलने का प्रयास है ठीक है तो यह आप transition देख रहे हैं इसमें थोड़ा time लगेगा मगर यह विचारधारा जो है Congress Party की यह 10-15 साल पुरानी नहीं है यह 100 साल पुरानी भी नहीं है यह जो लड़ाई चल रही है यह 1000 साल पुरानी लड़ाई है हजारों साल पुरानी तो यह विचारधारा की लड़ाई पहले थी आज है कल भी रहेगी Congress Party को precisely यह समझना है कि Congress Party है क्या और वो एक सफर है और हमारे लिए जो हो रहा है मैं आपको बताओ यह जो BJP आई है जो RSS आई है सारे institutions को capture कर लिया है कर लिया है नोने यह Congress Party के transition के बदलाव के लिए transition के लिए नई एक जो Congress Party का रूप है उसके लिए बहुत अच्छा है खराब नहीं है और जो हमारे जो हमारे serious नेता है जो Congress ही है उनको यह मालूम है और वो दिख जाते हैं वो डरते नहीं है वो दिख जाते हैं हर पार्टी हर पार्टी का evolution होता है transition होता है जो Congress Party दस साल पहले थी जो हिंदुस्तान के हाला दस साल पहले थे 20 साल पहले थे 30 साल पहले थे 40 साल पहले थे वो बदलते जाते हैं पार्टी को adapt करना पड़ता है अभी आप Congress Party को adapt करते हुए देख रहे हो कम्या रही है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि Congress Party ने कभी गलती नहीं की गलती की है बहुत गलतीयां की है मगर देश के जो हालात हैं उसके लिए आप Congress Party adapt कर रहे है और जो Congress Party की जड़ है जो उसका DNA है अब Congress Party उसके ओर जा रही है और मैं आपको एक बात कह सकता हूँ जिस दिन Congress Party ने अपनी जड़ पकड़ ली जिस दिन जो Congress है वो Congress संगठन बन गया उस दिन यहां पर कोई नहीं हरा सकता तो यह एक communication है जनता के साथ एक communication है जनता को समझने का प्रयास है और अपने आपको बदलने का प्रयास है ठीके तो यह आप transition देख रहे हैं इसमें थोड़ा टाइम लगेगा मगर यह विचारधारा जो है Congress Party की यह गस-पंद्रा साल पुरानी नहीं है यह जो लड़ाई चल रही है यह हजारों साल पुरानी लड़ाई है हजारों साल पुरानी तो यह विचारधारा की लड़ाई पहले थी आज है कल भी रहेगी Congress Party को precisely यह समझना है कि Congress Party है क्या और वो एक सफर है और हमारे लिए जो हो रहा है मैं आपको बता हूँ यह जो BJP आई है जो RSS आई है सारे institutions को capture कर लिया है कर लिया है नोने यह Congress Party के transition के बदलाव के लिए transition के लिए नई एक जो Congress Party का रूप है उसके लिए बहुत अच्छा है खराब नहीं है और जो हमारे serious नेता है जो Congress ही है उनको यह मालूम है और वो दिख जाते हैं वो डरते नहीं है वो दिख जाते हैं